जंगल का एक छोटा सा जानवर कच्छुआ जिसे सभी जानवर टिम कहकर बुलाते थे टिम एक बहादूर और मेहनती कच्छुआ था एक दिन टिम ने देखा कि जंगल के कुछ विशाल जानवर एक सुनहरे स्वर्ण कलश को हासिल करने के लिए जंगल से दूर एक पेड के पास दोड़ रहे हैं टिम ने सोचा कि वह भी स्वर्ण कलश को प्राप्त करने की कोशिश करेगा वह भी उनके पीछे पीछे जाने लगा तिम ने देखा कि सभी जानवर उन रतनों को पाने के लिए पेड के पास खड़े होकर कोशिश कर रहे थे पर स्वर्म कलश पेड की उची शाखा पर होने की वज़े से कोई भी उसे हासिल नहीं कर पा रहा था अंक में सब जानवर हार मानकर वहां से वापस चले गए तिम पेड के पास गया और पेड पर चड़ने की कोशिश करने लगा उसने हार नहीं मानी और मिरंतर प्रयास करने लगा समय बीटता गया 10 दिन लगातार मेहनत के बाद अंत में तिम ने सफलता हासिल की और स्वर्म कलश को सुरक्षित तरीके से प्राप्त किया जंगल के अन्य जानवर ये देखकर आश्चर्य चकित हो गए कि हम इतने विशाल होकर भी स्वर्ण कलश को हासिल नहीं कर पाए फिर इतना छोटा होने के बावजूद तिम कैसे स्वर्ण कलश को प्राप्त करने में सफल हुआ टिम ने सबको सिखाया कि किसी का आकार छोटा हो या बड़ा अगर वो किसी क्षेत्र में निरंतर प्रयास और मेहनत करता है तो उसे सफलता जरूर प्राप्त होती है